ओमशान्ति। बीती बातों को कैसे भूलें? करोड़ों लोग इस कारण परेशान हैं। वो बातें बीत गई, बीस वर्ष हो गया, तीस वर्ष हो गया, पचास वर्ष हो गया, दस वर्ष हो गया, अरे भाई बीत गई, भुलाना भी चाहते हैं लेकिन भूल नहीं रही, फिर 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 वो बातें याद आ रही हैं। और जब शुरू हो जाता है चक्र, रात को सोने लगते हैं, कोई बीती बात याद आती है, फिर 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 उसी में ही इतना वेस्ट और नेगेटिव थॉट चलना शुरू हो जाता है, मनुष्य परेशान हो जाते हैं। वो बीती बातें एक जमदूतों की तरह पीछे पड़ी हुई हैं और उनसे उनसे पीछा छुड़ाना मुश्किल हो पा रहा है। कैसे भुलाएं, भूले ना भुलाई जाएं, कैसे भुलाएं? तो आज मैं कुछ टिप्स दूंगा कि बीती बातों को कैसे भूलें। विशेष पहले ये बताना चाहूंगा कि इसमें हमें नेगेटिव बीती बातों को भूलने की जरूरत है। तो उसके लिए सबसे पहले याद रखें, past is past, past is past. बीत गया ना, बीत गया, गढ़े मुर्दों को उखाड़ने की जरूरत क्या है? जो बात बीत गई, पुनः पुनः, माइंड इज ए मैग्नेट। अगर आप पुनः पुनः उन बातों को याद करेंगे, उसने मेरे साथ ऐसा किया था, मुझे उसे अच्छी तरह मजा चखाना चाहिए था, मुझे ये करना, तो पुनः पुनः माइंड इज मैग्नेट वैसा ही बन जाएगा और वैसी ही नेगेटिव एनर्जी से भरपूर हो जाएंगे। जो बात बीत गई, चली गई, वो पुनः पांच हजार वर्ष के बाद ही आ, भले कहीं रिपीट होनी हो, लेकिन अब बीत गई ना, forget it, forget it, forgive it. तो हम कोशिश करें बीती को भुला दें, क्योंकि हमें और उस पे सबसे अच्छा दो बातें ध्यान में रखें, फॉरगिव एंड फॉरगेट, क्षमा करें और भूल जाएं। बीती बात में अगर किसी ने बद व्यवहार किया, किसी ने इंसल्ट की, किसी ने आपको नीचा दिखाया, उसके कारण ही बीती बात में फिर फिर बदला लेने की भावना पनपती रहती है। तो फॉरगिव एंड फॉरगेट, क्षमा करें और भूल जाएं, उसको भूल जाएं। सबसे बड़ी बात यह है असली फॉरगिवनेस के अब आप उसको भूल जाएं। दूसरी तीसरी बात एक विशेष ये ध्यान रखें, बीती बातें आती हैं हमें अनुभवी बनाने के लिए, अनुभवी बनाने के लिए। किसी जनरल मैनेजर से पूछा, how you got so much success, इतनी तूने सफलता इस वर्ष कैसे हासिल की? उसने कहा, मैंने एक्सपीरियंस से, experience of the past, past के एक्सपीरियंस से।
तो how you got so much experience of the past? तो उसने कितना सुंदर जवाब दिया, by getting again and again failure. और मेरा एक्सपीरियंस बढ़ता गया, हर बार मैं फेल हुआ और मेरा फिर एक्सपीरियंस बढ़ गया, फिर फेल हुआ, फिर एक्सपीरियंस और बढ़ गया, और आज इस कदर पर इतने मेरे एक्सपीरियंस बढ़ गए कि मैंने ग्रैंड सक्सेस प्राप्त की है। इसलिए आप कभी भी बीती बातें जो आपके साथ बुरी हुई हैं उन्हें व्यर्थ नहीं समझें, वो भी आपके जीवन में अनुभवों को छोड़कर गई हैं। आप देखेंगे कोई, कोई गलत ट्रेजेडी हुई, कुछ हुआ, उसके बाद आप बड़ा कदम फूंक फूंक कर रखते हैं क्योंकि आपको याद आ जाता है, वो पास्ट की इवेंट याद आ जाती है। इसलिए बीती से हमें शिक्षा मिली और शिक्षा लेके फिर उसे भूल जाएं। ये खास सोचे भगवान ने वो बात भेजी इसलिए थी मुझे एक, एक कोई लेसन देने के लिए, कुछ मुझे शिक्षा देने के लिए, इसलिए मुझे उस बीती बात से शिक्षा मिलने के लिए वो भगवान के द्वारा ही भेजी गई परिस्थिति थी। I should accept. तो इसलिए और एक और सदा याद रखें, बीती बातें जो भी हुई हैं वो कार्मिक अकाउंट क्लियर हुआ है। कुछ ना कुछ कार्मिक अकाउंट किसी ना किसी आत्मा से पूर्व जन्म का था, वो क्लियर होना ही था, उसके लिए और कोई ऑप्शन ही नहीं था। इसलिए हमें उन बीती बातों को सदैव जो है ध्यान में ये रखें, कोई कार्मिक अकाउंट क्लियर होने की बात सामने थी। इसलिए कभी भी हमें ये नहीं सोचना चाहिए क्या, क्यों, कैसे, बार-बार इस चीज में नहीं जाएं, क्यों हुआ ऐसा, कैसे हुआ, ऐसा ना होता तो ऐसे कर लेते ना। इट वाज कार्मिक अकाउंट और वो क्लियर हुआ। अच्छा, फिर भी बीती बातों को याद करने की आपको हैबिट हो तो हम आपको परमिशन देते हैं, कौन सी बीती बातें याद करें जो आपके जीवन को महान बना देंगी। एक व्यक्ति था, उसको बहुत ज्यादा जब भी स्ट्रेस होता था तो वो एक एल्बम अपने घर से निकाल के लाता था। उस एल्बम में उसके वो वो फोटो थे जो उसकी अचीवमेंट थी, जो उसकी ग्रेटेस्ट अचीवमेंट थी, समय प्रति समय जिसमें उसने अवार्ड जीते, बहुत खुशहाल के मोमेंट थे। तो वो एक एक पेज बदलता रहता और उन स्मृतियों में बीती बातों खो जाता था, और वो जब तक एल्बम पूरी देखता था बिल्कुल टेंशन फ्री हो जाता था। तो बीती याद करनी है तो अपनी सक्सेस वाली बातों को याद करें, अपनी अचीवमेंट्स वाली बातों को याद करें, उन मोमेंट्स को याद करें, गोल्डन मोमेंट्स को। और लास्ट फिर है, बीती बातों को अगर आप याद करना ही है तो वो सतयुगी दुनिया, जो गोल्डन एज दुनिया थी, जो हमारे अंदर ही वो संस्कार हैं, उसको विजन करके, विजुलाइज करके उसको याद करें, तो उससे आप बाकी सब बातें भूल जाएंगे। तो व्यर्थ की बीती बातों को भूलना है, नेगेटिव बीती बातों को भूलना है, पॉजिटिव को भले ही याद करें और नेगेटिव को भूलने की आपको जो बातें बताई हैं उसको इंप्लीमेंट करें। Thank you. ओम शांति।